हिंदी की अनुपम कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए प्रतिष्ठित हिंदी लेखिका आरती प्रणय जी की लिखी हुई कहानी अमृत मंथन। तो शुरू करें कहानी। आज सारी रात सुजाता सो नहीं पाई। जीवन के जिस निर्णय को वो पिछले कई वर्षों से टालती आ रही थी, आज उसे एक बारगी स्वीकारना आसान नहीं था। गुजरे हुए समय के सारे पल, सारी रात उसके जहन में एल्बम के सजीव पन्नों की तरह पलटते गए। सुजाता एक परित्यक्ता की इकलौती संतान थी। कई बार उसके मन में आता कि क्यों वो किसी विधवा की बेटी ना हुई। क्या उसकी माँ का संपूर्ण जीवन एक उम्र कैद से कम था? उसने जीवन से अपनी माँ की आंखों में केवल उदासी और विरह वेदना देखी थी। जब कभी सुहागिनों के व्रत त्योहार होते, उसकी माँ सरला भी सारे व्रत करती, पर अन्य स्त्रियों की तरह वो कभी सजती संवरती नहीं थी। जब भी सुजाता उनसे इस बारे में पूछती तो वो उसके प्रश्न को टाल जाया करती थी। जैसे जैसे सुजाता बड़ी होती गई, उसे माँ के दुख का एहसास होता गया। सुजाता अब समझ सकती थी कि अगर परदेश जाकर भी पति सिर्फ अपनी पत्नी का बनकर रहता है तो ऐसा विरह उनके प्रेम को और गहरा बना देता है। लेकिन प्रवासी पति अगर पुराने बंधनों को अधखुला छोड़ अपने आप को किसी नए रिश्ते में बांध ले तो पत्नी उसकी माँ की तरह सारी उम्र उस अधखुली छोड़ को बांधने में गुजारती रह जाती है। सुजाता अब जानती थी कि एक ऐसी अंतहीन प्रतीक्षा ने सरला को समय से पहले ही कुछ ज़्यादा ही बूढ़ी और दुर्बल बना दिया था। सुजाता का रूप और लावण्य भी अपनी माँ की वेदनाओं से प्रभावित था। जिस उम्र में एक युवती की आंखों में काजल और सपने होते हैं, होठों पर एक शर्मीली शरारती हंसी सजती है, उसी उम्र में सुजाता की आंखों में दर्द और पीड़ा की सांझ उतर आई थी। उसके होठों पर एक अजीब सी खामोशी रहती थी। माता पिता अक्सर अपने अधूरे सपनों को अपनी संतान के माध्यम से पूरा करना चाहते हैं। सरला अपने अपूर्ण जीवन की पूर्णता अपनी बेटी की बस्ती गृहस्थी में ढूंढ रही थी। जब सुजाता 22 वर्ष की हुई तो उन्होंने पहली बार उसे शादी की बात छेड़ी। सुजाता ने पहली बार माँ की आंखों में कोई ललक देखी थी, इसलिए उसने बिना कुछ जाने बूझे हाँ कर दी थी। आज इस बात को बारह वर्ष हो गए हैं, पर अपनी माँ की आंखों की वो ललक सुजाता को उसी तरह याद है। आज इतने बरसों बाद एक ऐसी ही ललक सुजाता ने अजय की माँ की आंखों में भी देखी थी। अपनी और अजय की माँ की आंखों के एक से सपनों ने सारी रात सुजाता को सोने नहीं दिया था। वो सारी रात अतीत और वर्तमान यादों के बीच पिसती रही।
जिस दिन पहली बार लड़के वाले सुजाता को देखने के लिए आने वाले थे, उस दिन सुजाता ने अपनी माँ का एक नया रूप देखा था। कभी न सजने संवरने वाली सरला जी ने सुजाता को सजाने संवारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। मानो वो इस तरह इतने वर्षों से छोड़े अपने साज श्रृंगार की भरपाई कर रही थी। पूरी तरह सुजाता को सुसज्जित करने के बाद सरला जी ने उसे अपनी माँ के दिए सुहाग के जड़ाऊ कंगन पहनाए। कंगनों को पहनाते हुए सरला जी कभी उन्हें और कभी सुजाता को देखती, मानो कंगनों से कह रही हूँ, तुम मेरे हाथों में तो नहीं खनक पाए, पर मेरी बिटिया के हाथों में खूब खनकना। कंगनों के हाथों में खनकने से पहले ही अनेकों मधुर सपने सुजाता की आंखों में तैरने लगे थे। दुल्हन की तरह सजी सुजाता अपनी सहेलियों के द्वारा लड़के वालों के सामने लाई गई। उसने मीची हुई आंखों से ही इतना जान लिया कि वो लड़का भी उसे देखकर सपने बुनने लगा था, पर लड़के की माँ की नज़रें तो लड़की के पिता को ढूंढ रही थीं। जैसे ही सरला जी ने कहा कि सुजाता के पिता पिछले बीस वर्षों से कलकत्ते में ही रहते हैं, लड़के की माँ उठकर खड़ी हो गई और कहने लगी, तो सीधा सीधा कहिए ना कि आपके पति ने आप दोनों को छोड़ दिया है, आप एक परित्यक्ता हैं। फिर वो अपने साथ आए लोगों के साथ ये कहते हुए उठ खड़ी हुई कि जब आप अपने पति और घर को संभाल नहीं पाई तो आपकी बिटिया हमारे बेटे और परिवार को क्या संभाल पाएगी। वो लड़का दरवाजे तक जाते जाते बार बार नज़रें उठाकर सुजाता को देखता रहा, ठीक वैसे ही जैसे किसी छोटे बच्चे को माँ ने कह दिया हो कि उस खिलौने को मत छूना, उसमें गंदगी लगी है। लड़के वालों के आने और वापस जाने का सिलसिला फिर तो जैसे आम हो गया। सुजाता को सामने लाने वाली सहेलियां धीरे धीरे कम होने लगीं। आठ बार इस तरह पेश किए जाने के बाद भी सुजाता अपने मायके की दहलीज पार न कर पाई। कहीं ना कहीं वो इस अवस्था के लिए खुद को भी कोसती रही, पर उस दिन तो हद ही हो गई। एक बार फिर सजी संवरी सुजाता अपनी नौकरानी के द्वारा देखने वालों के सामने लाई गई। उसने देखा लड़के वालों के सामने उसकी माँ के साथ पड़ोस के दुकानदार गुप्ता जी ठीक उसी अंदाज में बैठे थे जैसे किसी लड़की का पिता बैठता है। ये वही गुप्ता अंकल थे जो पिछले बीस सालों से वक्त बेवक्त माँ बेटी की मदद करते आए थे। उनकी आंखों को देखते ही सुजाता समझ गई कि माँ ने शायद बड़ी मिन्नतें कर उन्हें लड़के वालों के सामने उसके पिता की तरह पेश आने के लिए मनाया था। एक बार उसे भी लगा जैसे वो किसी आदर्श परिवार का हिस्सा है। माँ तो सुजाता की तारीफ़ें ही किए जा रही थीं। गुप्ता जी उनकी बातों में हाँ में हाँ मिला रहे थे। लड़के वाले इस बार सुजाता और उसके परिवार में कोई खामी नहीं निकाल पाए और उन्होंने हाँ कर दी।
पर जो ही लड़का सुजाता को मंगनी की अंगूठी पहनाने जा रहा था, गुप्ता जी की पत्नी वहाँ आ गई। भाव विह्वल गुप्ता जी और सुजाता को देखकर उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच गया। जोर जोर से चिल्लाने लगी, अच्छा तो इस वजह से आज मुझे लेने मेरे भाई के घर नहीं आए? मुझे तो कह दिया कि दुकान का सामान लाने बाजार जाना है और यहाँ बैठकर इस कुलच्छनी के साथ गुलछर्रे उड़ा रहे हो। मैं तो जानती थी इतने सालों से औरत तुम्हारे भरोसे ही अपने पति को छोड़कर यहाँ बैठी है। चलो यहाँ से। फिर हाथ पकड़कर वो गुप्ता जी को कमरे से बाहर ले गई। सुजाता के घर का माहौल क्षण भर में बदल गया। लड़के वालों को सारा माजरा समझ में आ गया। वे ये तो जान ही गए कि पिता की तरह बैठे गुप्ता जी वास्तव में सरला जी के पति नहीं थे, पर उन्होंने गुप्ता जी की पत्नी की सारी बातों को सच ही मान लिया। फिर तो धोखेबाज, झूठी, चरित्रहीन जैसे कितने ही गंदे शब्द उस कमरे में धीमी ऊंची आवाज़ में उभरने लगे। सरला जी की लाख सफाई और मनोहार के बावजूद उन्होंने सुजाता के हाथों से अंगूठी उतरवा ली और न जाने क्या क्या कहते वहाँ से चले गए। सुजाता की माँ अपने जीवन की सबसे बड़ी बाजी हार चुकी थी। उस दिन उन्हें लगा कि अब शायद सुजाता की शादी कभी नहीं होगी। पूरी तरह से टूट गई सरला। पीड़ा की वो रात सह न सकी और एक दिल के दौरे से लड़ती हुई ईश्वर के पास अपनी किस्मत का लेखा जोखा करने चली गई। उस दिन कितने वर्षों बाद एक बार फिर सुजाता ने अपने पिता का मुंह देखा। वो शायद पति धर्म निभाने से ज़्यादा प्रेतात्मा के प्रकोप से बचने के लिए सरला जी के अंतिम संस्कार में आए थे। जिस सिंदूर और मंगलसूत्र से उन्होंने वर्षों पहले सरला जी को आजीवन कारावास दिया था, वही सिंदूर और मंगलसूत्र एक बार फिर पहनाकर उन्होंने सुजाता की माँ को हमेशा के लिए मुक्ति दे दी। जाते समय उन्होंने सुजाता को साथ चलने को कहा, पर पिता के होते हुए भी वो सुजाता को अजनबी से ही लगे। सुजाता ने माँ की यादों की छाया को ही अपना मानकर उनके घर में ही रहने का फैसला सुना दिया। इस फैसले के साथ सुजाता ने यह भी फैसला कर लिया कि वो अब कभी शादी नहीं करेगी। बार बार अपमान की घूंट पीते हुए उसने कई बार अपने लड़की होने को कोसा था। अब तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को माँ की मौत का जिम्मेदार भी मान बैठी थी। पर आज इतने वर्षों बाद अजय की माँ की आंखों में बसी बहू की चाह ने सुजाता को फिर शादी के बारे में सोचने को मजबूर कर दिया था। यूं तो सुजाता का अजय से परिचय कुछ एक महीने पहले ही हुआ था, पर दोनों के दुखों की समानता शायद इस छोटी अवधि में ही उन्हें काफ़ी नज़दीक ले आई थी। उसे अजय के बारे में बहुत कुछ पता चल चुका था। उसके पिता की अकस्मात मृत्यु के कारण बारहवीं कक्षा में ही उसके डॉक्टर बनने के सपनों के टूटने का, उसकी दोनों बहनों की शिक्षा एवं शादी के भार का और अपनी विधवा माँ के इलाज के खर्च का।
अजय के व्यक्तित्व से ही झलकता था कि इनके बीच उसके सपनों का अस्तित्व कहीं खो गया था। उसके सारे सपने अपनी माँ और बहनों की आशा भरी आंखों तक सीमित हो गए थे। ये भी जाहिर था कि एक शिक्षक की कमाई इन सब के लिए कम ही थी, पर एक शिक्षक के रूप में स्कूल के विद्यार्थी ही नहीं बल्कि सारे शिक्षक भी अजय का बहुत आदर करते थे। सहकर्मी होने के नाते सुजाता अजय की दोनों बहनों को केमिस्ट्री पढ़ाने के लिए अजय के घर जाने लगी। धीरे धीरे अजय की दोनों बहनें भी सुजाता से बहुत घुल मिल गईं और अजय की माँ भी हर दिन सुजाता की प्रतीक्षा करने लगी। कभी सुजाता उनके बालों की मालिश कर देती तो कभी उनके लिए अपने घर से ही कुछ बना कर ले आती। शाम की चाय तो वो तब तक नहीं पीती जब तक सुजाता ना आ जाती थी। वो परिचय धीरे धीरे एक अधिकार का रूप ले रहा था। पर जब भी सुजाता अजय की माँ के पास बैठती, वो बार बार यही कहती कि पता नहीं इस जन्म में अपनी बहू का मुंह देख पाऊंगी या नहीं। ये कहकर वो अक्सर आस भरी नज़रों से सुजाता की ओर देखने लगती और कभी कभी तो रोने भी लगती। अपनापन बढ़ने के साथ सुजाता को अजय की माँ की आंखों में कहीं ना कहीं अपनी माँ की लाचारी दिखने लगी। उनकी आवाज़ में वही दर्द था जो उसकी माँ की आवाज़ में होता था। जब भी सुजाता की माँ किसी लड़की की विदाई से लौटती तो कह उठती थी, तुम्हारी डोली उठ जाए, चाहे इसके बदले विधाता मेरी अर्थी उठा ले। माँ की कही ये बात सुजाता को अंदर से झकझोर दिया करती थी। उसे उन लड़कों के प्रति वितृष्णा हो गई थी जो लड़की देखने के बाद उसे ठुकरा कर चल देते हैं। अब उसे लगने लगा था कि अजय की स्थिति भी कुछ ऐसी ही थी। लड़की वाले उसकी जिम्मेदारियों को देखकर पीछे हट जाते थे और उसकी माँ को यह एहसास दिला जाते थे कि वही अपने बेटे के जीवन का ग्रहण है। खुद उन्हें लगने लगा था कि शायद उनकी जिम्मेदारी को निभाने के लिए ही अजय शादी नहीं करना चाहता। उस दिन अजय की माँ ने सुजाता से कहा था कि इससे तो अच्छा होता कि उनकी अर्थी उठ जाए, पर लाल जोड़ा पहने कंगन खनकाती कोई बहुरिया उनके घर आ जाए। फिर वो रो पड़ी थी। सुजाता ने उन्हें जोर से गले लगा लिया था। आज उसकी भी आंखों में अविरल आंसू बहने लगे। वर्षों बाद सुजाता को लगा जैसे वो अपनी माँ के सीने से लगकर रो रही है। उसे लगा कि हर माँ अपनी संतान के लिए वो वृक्ष होती है जो हरा भरा रहने पर तो छाया करता ही है, सूख जाने पर भी जलावन बनकर कभी उनके लिए खाना पकाता है तो कभी पूस की ठंड में गर्मी देता है। माँ जब तक साथ होती है उसकी ममता से बच्चे बड़ी से बड़ी वेदना को उसकी गोद में सर रखकर भूल जाते हैं। माँ के जाने के बाद भी उसकी यादों और सीखों से बड़ी से बड़ी मुश्किलों का हल ढूंढ लिया करते हैं।
उस दिन घर आकर सुजाता भी अपनी माँ की तस्वीर को अपलक निहारने लगी। उसे लगने लगा जैसे वो अजय की माँ की ही तस्वीर हो। वही आशान्वित नज़रें और बहुत सी उम्मीदों से पड़ी वही सैकड़ों झुर्रियाँ। उसे अजय की माँ अपनी ही माँ का प्रतिबिंब लगने लगी। उसने तय किया कि आज वो अजय से बात अवश्य करेगी, चाहे जो भी हो, एक बार कहना तो उचित होगा। उसने कपड़े बदले, बिंदी लगाई और बड़े शौक से घड़ी पहनी, मानो समय से कुछ हिसाब चुकाने जा रही हो। एक दृढ़ निश्चय के साथ सुजाता अजय के घर की तरफ चल पड़ी। अजय के घर पहुंचकर सुजाता ने उसे छत पर बुलाया। उसे लगा कि शायद खुले आसमान के नीचे उसकी आवाज़ में कोई रुकावट नहीं आएगी। अजय आया तो वो इतने वर्षों से अपने अंदर छिपे उद्वेग को रोक न पाई और एक सुर में कहती चली गई, आप पर मेरा कोई अधिकार तो नहीं, पर एक माँ की पीड़ा का एहसास दिलाना मैं अपना कर्तव्य मानती हूँ। आप पुरुष स्त्री के सपनों को तोड़ने में जरा सा भी संकोच नहीं करते, चाहे पिता हो, पुत्र या पति, कोई भी हो। बस अपनी जिद पूरा करना अपना धर्म समझता है। हो सकता है आपने कभी प्यार किया हो और उसके बिछोह में आजीवन ब्रह्मचारी रहने का व्रत लिया हो, पर माँ के सपनों का क्या? सुजाता थोड़ा रुक कर फिर बोली, अजय, क्या आप चाहेंगे कि उम्र भर उनकी आंखों में उनके सपने कांच की तरह चुभते रहें? फिर उसकी आंखों में आंसू भर आए। भराई हुई आवाज़ से वो बोली, मैं आपसे विनती करती हूँ, आप शादी कर लीजिए, नहीं तो मेरी माँ की तरह आपकी माँ भी शांति से नहीं मर पाएंगी। अजय एक धीर पुरुष की तरह उसकी बातों को सुन रहा था। कुछ पल के मौन के बाद वो कह उठा, सुजाता, कभी कभी विपरीत परिस्थितियों के कारण समय की मांग को अनदेखा करना पड़ता है। माँ की पीड़ा और वेदना का एहसास है मुझे। जब अपनी बूढ़ी हड्डियों से झुक झुक कर वो रोटियां बनाती हैं तो मेरा मन भी करता है कि कोई इनका हाथ बटाए। जब भी अपनी कमज़ोर नज़रों से राशन का हिसाब जोड़ती हैं तो मेरा मन भी कचोटता है। जब किसी की बहू उनके पैर छूती है और फिर जिस आशा से वो मेरी ओर देखती हैं, मैं तो उनसे नज़रें ही नहीं मिला पाता। सुजाता, ऐसा नहीं है कि मैंने ब्रह्मचारी रहने का व्रत लिया हो या कोई प्रेम में बिछोह की बात हो। बात दरअसल ये है कि कौन करेगा मुझसे शादी। कई रिश्ते आए, पर जैसे उन्हें मेरी बातों से लगा कि मेरी माँ और बहनों की जिम्मेदारी मेरा पहला कर्तव्य है, सारे पीछे हट गए। तुम ही बताओ, कौन करेगा मुझसे शादी? ना तो मेरी कोई पैतृक संपत्ति है, ना अपना घर, ना बड़ी नौकरी है, तो बस माँ और दो बहनों की जिम्मेदारी। मैं तुमसे ही पूछता हूँ, क्या तुम कर सकोगी मुझ जैसे व्यक्ति से शादी?
शाम जैसे कुछ और खामोश हो गई। सुजाता कुछ ना कह सकी और बिना कुछ बोले घर आ गई। आज सारी रात सुजाता के अंतर्मन में अतीत के कट अनुभवों और सामने खड़े प्रश्न के बीच युद्ध चलता रहा। पर आज सुजाता स्वयं उस जगह खड़ी थी जिस जगह से कई लड़के वालों ने उसे कई बार ठुकराया था। आज सुजाता की बारी थी। सुबह हो गई थी। सुजाता ने एक बार फिर अपनी माँ की तस्वीर की ओर देखा, फिर अतीत के सारे विष को एक ओर रखकर लाल साड़ी और माँ के दिए हुए कंगन पहनकर अजय के घर की ओर चल दी। आज उसकी आंखों में ठुकराए जाने का डर नहीं था, था तो बस अपनी और अजय की माँ के सपनों को एक साथ पूरा कर पाने का संतोष। अभी आप सुन रहे थे आरती प्रणय जी की लिखी हुई कहानी अमृत मंथन। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।